Verbatim का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Verbatim का अर्थ बताने से पहले आपको बता देता हूँ कि इसका हिंदी में जो अर्थ होता है उससे आपको कुछ समझ नहीं आएगा, तो मैं उसको थोड़ा एक्सप्लेन भी कर देता हूँ, लेकिन पहले आपको इसका मतलब बता देता हूँ जो हिंदी में होता है। इसका मतलब होता है आक्षरिक, प्रतिशब्द या शब्दशः। तो इसका मतलब ये होता है कि कोई भी चीज़ जो आक्षरिक या प्रतिशब्द या शब्दशः होती है तो इसका मतलब है कि उसमें कोई भी बदलाव नहीं किया गया है, यानी कि किसी गवाह ने कोई बयान दिया तो उसको अगर Verbatim किया गया है तो इसका मतलब ये है कि वैसा का वैसा है वो जैसा उसने कहा, यानी उसने जो शब्द बोले वही शब्द यहाँ पर लिखे गए हैं, उसमें कोई चेंज नहीं किया गया है। या कोई लिखी हुई चीज़ है उसको वैसा का वैसा कहीं दूसरी जगह पर लिखना या वहाँ से लिया गया है, यानी कि बिल्कुल आक्षरिक है, यानी कि जो अक्षर वहाँ कहा गया या बोला गया या लिखा गया था उसी को यहाँ पर लिया गया हो, तो ऐसी चीज़ को हम Verbatim कहते हैं। यानी कि Verbatim is an adverb that means word for word और in exactly the same words as the original. It is often used to indicate that a statement or text is produced exactly as it was originally spoken or written without any changes or paraphrasing. यानी कि किसी भी शब्द को या किसी भी स्टेटमेंट को वैसा का वैसा जब लिखा जाता है या प्रोड्यूस किया जाता है तो उसको Verbatim कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने भाषण को शब्दशः रिपोर्ट किया, यानी कि एक एक शब्द उसने जैसा कहा वैसे ही उसको लिखा, तो आप कहेंगे he reported the speech verbatim, he reported the speech verbatim. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने भाषण को शब्दशः सुनाया, यानी कि उसी के शब्दों में बिना कोई एक भी शब्द चेंज किए सुनाया, तो आप कहेंगे she recited the speech verbatim, she recited the speech verbatim.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।